आज हम बनाएंगे Kacche Aam ka murabba. Kacche Aam ka murabba बनाने के लिए मैंने लिए हैं 4 कच्चे आम और एक कटोरी शक्कर। Kacche Aam ka murabba बच्चों को बहुत ही पसंद आता है, बहुत टेस्टी बनता है और अभी सीजन भी चल रहा है, तो आप इसे जरूर ट्राई करें। चलिए शुरू करते हैं। ये आम को मैंने अच्छी तरह से धोकर और पोंछ लिया है। इसका पानी पूरी तरह से सुखा लीजिए। अब हम आम को छीलकर और इसे छोटे छोटे टुकड़े करके रख लेते हैं। देखिए, हमने यहाँ कच्चे आम को छील के और इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। चलिए अब गैस ऑन करते हैं। गैस ऑन करेंगे, ये आम डाल देंगे कच्चे वाले इसमें हमने काट के रखे हुए थे, और ये शक्कर डाल देंगे। मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से। कच्चे आम को जब काट लेंगे हम, उसके बाद इसे धोना नहीं है बिल्कुल। आप पहले ही इसे धो लें और अच्छी तरह से सुखा लें, उसके बाद आम को छील के काट लें, उसके बाद ना धोएं इसे पानी से। बस इसे इसी तरह से हम पकने देंगे जब तक हमें इसमें एक तार की चाशनी चाहिए। एक तार की चाशनी बनने तक इसी तरह हम इसे पकने देंगे। देखिए, शक्कर अच्छी तरह से घुल चुकी है। अब हम इसे ढक देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे पकने देंगे और बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। देखिए, 10 मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। चला लेते हैं, हम बीच बीच में इसे चला रहे हैं। अभी हमें इसे और पकाना है। इसे फिर से ढक देते हैं और पकने देते हैं। देखिए, हमने इसे पका लिया है। मैंने 10 मिनट इसे मीडियम फ्लेम पर और 10 मिनट एकदम स्लो फ्लेम पर इसे पकाया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे चेक करने के लिए कि एक तार की चाशनी हुई है या नहीं देख लेते हैं। थोड़ी सी चाशनी कटोरी में निकाल के पहले थोड़ा ठंडा होने देंगे इसे। ये देखिए, एक तार की चाशनी आ चुकी है। गैस को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। मुरब्बा ठंडा हो गया है, हमने इसे बाउल में निकाल लिया है। अब आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भरकर फ्रिज में रख के 1 महीने तक यूज कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। Thank you.